भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को बताया है कि जया एकादशी जो व्रत है वह बहुत ही पुण्यदायी व्रत है। एकादशी का व्रत विधि विधान के साथ करने से, ब्राह्मणों को भोजन कराने से व्यक्ति नीच योनि से, भूत पिशाच की योनि से मुक्त हो जाता है। राधे राधे, माँ भगवती आप सभी की मनोकामना पूर्ण करे। इसी के साथ आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगता हो तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। जो फर्स्ट टाइम चैनल पे आ रहा है या जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन के साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जो भी नॉलेज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ आप लोग उसको वॉच कर सको। इस जो साल जो Jaya Ekadashi Vrat है 2022 को, वो आज है, यानी कि 12February को। तो आपको किस तरह से जया एकादशी का व्रत करना चाहिए वो मैं आपको बता देती हूँ। जो भी जातक जया एकादशी का व्रत रखना चाहते हैं उनको चाहिए कि वो दशमी तिथि को एक समय भोजन करे, यानी कि संध्या काल में एक समय भोजन करे। इस बात का ध्यान रखें भोजन स्वास्थ्यिक हो, मतलब कि मांसाहारी भोजन ना हो, लहसुन प्याज का प्रयोग ना हो। एकादशी की तिथि सुबह स्नान करने के बाद भगवान विष्णु का ध्यान करके व्रत करने का संकल्प करें। इसके बाद धूप दीप चंदन फल तिल पंचामृत से भगवान विष्णु की पूजा करें और भगवान विष्णु के साथ में माता लक्ष्मी का भी, और संभव हो सके तो रात्रि में जागरण करके व्रत रखने का संकल्प लें। अगर रात्रि में आप व्रत नहीं रख पा रहे हैं निराहार, तो आप एक टाइम फरहार कर सकते हो। और द्वादशी तिथि को ब्राह्मणों को भोजन करवाकर उन्हें जनेऊ और सुपारी देकर विदा करें। फिर और आप अपनी अपनी श्रद्धा के हिसाब से ब्राह्मण को दान कर सकते हैं। फिर भोजन करें, मतलब आप ब्राह्मण को दान करने के बाद या गरीब को दान, जो भी आपको जिसको भी आप दान कर सको उसको दान करने के बाद फिर आप भोजन ग्रहण करें। चलिए आप कुछ ऐसे विशेष उपायों के बारे में बात कर लेते हैं जिनको करने से हमारे सारे कार्य सिद्ध होते हैं, भगवान विष्णु का हमको आशीर्वाद मिलता है। एकादशी पर आप भगवान विष्णु के साथ में माता लक्ष्मी जी का भी दूध के साथ में अभिषेक करें। इससे आपके घर में फैली हुई दरिद्रता दूर होती है, धन लाभ के योग बनते हैं। भगवान विष्णु को पीले वस्त्र बहुत प्रिय हैं, इसीलिए पीले वस्त्र, पीले फूल, पीले रंग की मिठाई भगवान विष्णु को चढ़ाएं। इस गुरु ग्रह के जो दोष है ना वो कम हो जाते हैं, दूर हो जाते हैं। एकादशी पर विशेष रूप से ध्यान रखें कि पीपल वृक्ष की पूजा करनी है। ज़्यादा अगर कुछ ना हो सके तो जल चढ़ाएं और दीपक जरूर जलाएं, घी का दीपक जरूर जलाएं। पीपल जो वृक्ष होता है ना उस पर भगवान विष्णु का वास होता है। पीपल वृक्ष को भगवान विष्णु का स्वरूप माना गया है। गाय के दूध से खीर बनाएं और उसमें थोड़ा सा केसर अवश्य डालें और उसके बाद भगवान विष्णु को भोग लगाएं। भोग लगाने से पहले खीर में या जिसका भी आप भोग लगा रहे हैं तो उसमें तुलसी दल अवश्य रखें। बिना तुलसी के भगवान विष्णु को भोग नहीं लगा सकते हैं। तो एकादशी के दिन इन उपायों को ज़रूर करिएगा। आप लोग को मेरी जानकारी, ये उपाय कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलती हूँ इसी तरह की जानकारियों के साथ में, तब तक के लिए राधे राधे।